मेरा नाम Sameer Allawadi, Utkarsh Agrochem private limited company से लेकर आया हूँ आपके लिए एक और नया वीडियो। आज मैं बात करने वाला हूँ अनार के बारे में। इस समय दिसंबर का महीना है और कच्छ और ये नॉर्थ गुज, गुजरात एरिया के अंदर आने वाले समय में तापमान खूब नीचे आ जाने वाला है, जो हम ऐप्स के अंदर देखते हैं। टेम्परेचर अराउंड सात से आठ डिग्री के पास आ जाता है। इस समय जिन किसानों के अनार लगे हुए होते हैं, उसमें फटने का प्रमाण बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इसको बचाने के लिए सबसे पहले किसानों को जितना बने उतना ज़्यादा पानी देने की ज़रूरत है। जितना ज़्यादा पानी देते हैं उससे ज़मीन का तापमान कंट्रोल रहता है, बहुत ज़्यादा नीचे नहीं जाता है और ज़मीन से पौधा जो ज़रूरी तत्व है वो ले पाता है और उसकी वजह से जो अनार फटने का प्रमाण है वो थोड़ा कम रहता है। इसलिए हो सके उतना ज़्यादा पानी दीजिए। इसके साथ साथ Utkarsh Agrochem private limited company के दो प्रोडक्ट हैं जिसको स्प्रे के द्वारा देकर अनार का फटना अटकाया जा सकता है। ये हम लास्ट दो तीन साल से कर रहे हैं और उसका रिजल्ट बहुत अच्छा है। एक लीटर पानी में दो ग्राम F-Enhancer और आधा एम एल Bhim Plus, ये दोनों को साथ में लेते हैं और स्प्रे करते हैं तो उससे अनार का फटना बहुत कम हो जाता है। इसका स्प्रे दस से पंद्रह दिन में वापस से करना चाहिए। कुछ किसान लोग जब फटना शुरू होता है तो बार बार कैल्शियम बोरॉन का स्प्रे करना शुरू कर देते हैं। कैल्शियम बोरॉन का स्प्रे करने से फ़ायदा पक्का होता है, लेकिन उसे क्या कभी भी 10-15 दिन से पहले 20 दिन से पहले नहीं यूज़ करना चाहिए, नहीं तो अनार खूब ज़्यादा कड़क हो जाते हैं। इन सब बातों का अगर हम ध्यान रखते हैं तो अनार की साइज़ भी बहुत अच्छी बनती है, क्वालिटी भी अच्छी बनती है और बहुत उसका फटने का जो प्रमाण रहता है वो बहुत कम हो जाता है। इसी तरह के और वीडियो को पाने के लिए आप हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करें, हमारे फेसबुक पे हमें लाइक करें ताकि आपको आपकी ज़रूरत के सभी वीडियो समय सर मिलते रहें। जल्द ही आपके लिए लेकर आऊँगा फल, सब्जियाँ, hydroponics वगैरह की खेती के बारे में जानकारी। जल्द मैं Sameer Allawadi, Utkarsh Agrochem से। Thank you दोस्तों।
अच्छा।